नमस्कार, मैं Sudarshan Sukhani हूँ और आज 20 दिसंबर 2022 मंगलवार है। हम कल यानी 21 दिसंबर बुधवार को निफ्टी का क्या रुख हो सकता है उसकी बात करेंगे। आज के लिए विचार ये था कि बाज़ार चौपी रहेंगे, तो बाज़ार सुबह तो निश्चित रूप से चौपी थे, ऊपर खुले माने खुले, फिर नीचे गए, फिर ऊपर गए, फिर थोड़ा नीचे आए, लेकिन लगभग 12 बजे के बाद बाज़ार में एक तरफा रुख आ गया। कौन सा रुख? वापस तेज़ी का। तो आप ये समझिए बात को कि हम है ना बुल मार्केट में है। बुल मार्केट में भी हम है ना उस जगह है जहाँ की तेज़ी सीजनली रहती है। ये जो मैं आपसे कई बार कहता हूँ कि जो सांता क्लॉज रैली है या क्रिसमस के आसपास की रैली है या न्यू ईयर के आसपास की रैली है, दिसंबर महीने की जो रैली होती है वो सीजनल है, वो प्राय हर साल होती है। तो हम ऐसी अवस्था में है कि सीजनल रैली भी हमारे साथ है, बुल मार्केट भी हमारे साथ है, हम आउट परफॉर्म भी कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से जो हमको रिस्क लेना चाहिए वो रिस्क ऊपर की साइड में लेना चाहिए। आज जब दोपहर बाद बाज़ार चलने लग गए तो ऊपर की तरफ चलने लग गए, तो मूविंग एवरेजेस जो मैं काम में लेता हूँ सबसे पहले उनमें संकेत आया कि भाई बाज़ारों में का मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ कट रहा है। ये Intraday ट्रेडिंग की बात हो रही है। फिर लेवल्स भी जो थे प्रीवियस 10 दिन का 10 बार का हाई था वो टूट गया। इस तरह से करके बाज़ारों में अच्छी तेज़ी आई दोपहर से, अब यानी कि इतनी अच्छी तेज़ी आई कि उस तेज़ी को पकड़ के कमाया जा सकता था और कमाना चाहिए भी था। अब प्रश्न आता है कि आज तो चौपी मार्केट होना था, फिर हम तेज़ी में क्यों जाते? बिल्कुल सही बात है, लेकिन आप ये मानिए कि हम है ना एक प्लान बना के चलते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि बाज़ार उस प्लान को और मान ले। तो हमारा प्लान था चौपी मार्केट होगा, सुबह के समय चौपी रहा भी। उसके बाद जब ये समझ में आया कि भाई बाज़ारों का रुख बन रहा है, वो समझ में कैसे आया? जैसे मैंने आपको बताया हाइज बनने लग गए, मूविंग एवरेज का Trend ऊपरी तरफ चला गया, तो फिर खरीदारी बनती थी। ज़रूरी नहीं है कि चौपी मार्केट चौपी ही रहेगा सारा दिन, यानी ये, ये ज़रूरी नहीं है कि हमने जो कह दिया वो बात होगी होगी। <laughs> मैं तो देखता हूँ कई बार अधिकतम नहीं होती है, तो हमको बाज़ार के फ़्लो के साथ में जाना पड़ता है। आज अगर हम कहीं ना कहीं खरीदते तो जीत में रहते। अब ये तो शाम को हम ये बात कर रहे हैं, पर एनालिसिस के हिसाब अनुसार खरीदना कहीं दोपहर में बनता था। कल क्या होगा? जो बाज़ार स्ट्रॉन्ग बंद हुए, उसके बाद जो यूरोपियन बाज़ारों में सुबह सुबह मंदी थी, जैसे भारत में थी, वो मंदी ख़त्म होके अब जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो फुटसी तो प्लस में आ गया है और डैक्स की मंदी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। अमरीकी बाज़ार बहुत हल्के मंदी से खुले हैं, प्लस में नहीं खुले हैं, लेकिन सारा दिन उनके लिए बाकी है। सो देखें वहाँ क्या होता है। अगर अमरीकी बाज़ार थोड़े भी खुशहाल रहे, थोड़े भी प्लस में बंद हुए, तो कल बाज़ार में फिर तेज़ी का वातावरण बना रहेगा। जो वातावरण आज नहीं बन सका क्योंकि आज कल अमरीकी बाज़ार नीचे थे, वो माहौल कल बन जाएगा। तो आज हम दोपहर बाद की तेज़ी खा चुके हैं और कल अगर अमेरिकी बाज़ार ढंग से क्लोज़ किए यानी तेज़ी में क्लोज़ किए तो कल दिन भर की तेज़ी भी हो सकती है। तो विचार कल का यही है कि अगर मौका पड़ेगा तो ख़रीदेंगे, अमरीकी बाज़ारों को रिलेट करके ख़रीदेंगे, या फिर अगर भारतीय बाज़ार अपनी कहानी शुरू कर देंगे, लेवल्स टूटने लग जाए, हाइज बनने लग जाए तो अलग बात है, लेकिन अमरीकी बाज़ार खुशहाल रहे तो कल खरीदी बनती है। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। Good evening, I am Sudarshan Sukhani. Today is Tuesday, December 20, 2022, and we will discuss the outlook for the Nifty for tomorrow, Wednesday, December 21. For today, the view was that markets could be choppy. They were choppy in the first half or a little earlier, less than first half, when they gapped up, gapped down, fell even further, then went up, then went down to test the lows. But somewhere around 12-ish, 12 p.m., the market started giving us an uptrend. The moving averages crossed to the upside, new 10 bar highs were ma- being made. When the correction came, intraday corrections, they held well above the lows of the day. Those were signs that we are probably entering an intraday uptrend, and that uptrend was very profitable. Now, one of the key questions is that if my view was that we will be in a choppy market, why should I buy? That's a fair question, but we must remember that it's my view that we could be in a choppy market. It's the market may not actually oblige us. So after the initial choppiness, the market decided that it wants to go up. If we get enough signs that the market has changed its mind, then taking that position, in this case a long position, is worthwhile. What is much more important is a, an exit strategy. Where do we get out if we are wrong? If you are using a moving average, the exit strategy is very simple. If the moving averages start moving down, you know you are wrong, just get out. So all said and done, today afternoon was a profitable day on the long side, despite the fact that our anticipation was that it would be a choppy day. As I've just told you, the market does not have to oblige us, but we have to follow the market. Now tomorrow, if as I speak to you, just as Indian markets recovered from the lows in the morning, the European markets are doing the same. The FTSE is now in the green, the DAX has recovered all its losses almost. And the US markets have opened marginally with losses, but they have a full day ahead of them. It's quite possible that they may do that recovery. It is possible, I don't know. If the US markets close with a positive signal, then tomorrow should be a buying day again uh, from the morning itself, and we should see a reasonable uptrend. If the US markets again collapse, then <laughs> it could be a choppy day. And then a choppy day really means I have no idea what it will be like. We'll follow the market if we can, or step aside if we don't get any proper signals. Thank you for watching this video. Please give your comments. Jai Hind.